हेलो एवरीबॉडी, आज हमारे पास में क्लास इलेवेंथ फिजिक्स का बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि it is easier to pull a body than to push it. किसी भी बॉडी को खींचना ज़्यादा आसान होता है बजाय इसके कि उसे हम धकेलें। अगर मान लिया आपके पास में एक बॉडी रखी है, ये आपके हैंड के फोर्स लगाने के लेवल से नीचे लेवल पर है, ये बात ध्यान रखनी है। इस बॉडी का मास कितना है, एम, और आप इसे खींच के एक फोर्स लगा रहे हैं, एफ फोर्स लगा रहे हैं, और इसे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाना है आपको। तो आपको कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, कुछ फोर्स लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। और यहाँ पर अगर इसी बॉडी को, सेम बॉडी को जिसका मास कितना था, एम था, आप इसे पुश कर रहे हैं और पुश करके धकेल के आप आगे की तरफ लेके जा रहे हैं, तो ये आपने पुश किया कितने फोर्स से, एफ फोर्स से। तो यहाँ ध्यान रखने की बात यह है कि यहाँ पुलिंग फोर्स भी कितना था, एफ था, और जो ये पुशिंग फोर्स है, ठीक है, यहाँ पे जो आपने अप्लाई किया है ये भी कितना है, पुशिंग फोर्स भी एफ है। नीचे की तरफ थोड़ा सा आप एंगल बनाते हुए इसे धकेल रहे हैं और आगे की तरफ लेके जा रहे हैं, और यहाँ से वहीं उतनी ही डिस्टेंस तक लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, या ये कह लें कि यहाँ पे आपको ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। यानी कि किसी भी बॉडी को पुल करना, खींचना, अगर हम उसे पकड़ के यूँ खींच रहे हैं और खींचना आसान है बजाय इसके कि उसे हम आगे की तरफ धकेलें। ऐसा क्यों है, इसका रीज़न हमें बताना है। तो एक्चुअली जब किसी बॉडी पे हम पुल लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, तो ये फोर्स इसके हम दो कंपोनेंट कर सकते हैं, दो टुकड़े कर सकते हैं किसी भी वेक्टर के। आपके पास में एक वेक्टर, वेक्टर ए है, तो इसके दो कंपोनेंट होते हैं। आपको पता है कि अगर थीटा एंगल है तो थीटा एंगल वाली डायरेक्शन में ए कोस थीटा और थीटा के परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होता है, ए साइन थीटा। इसी तरह से आप इस फोर्स एफ के दो कंपोनेंट कर सकते हैं, दो टुकड़े कर सकते हैं। एक टुकड़ा तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है एफ कोस थीटा, और दूसरा वर्टिकल कंपोनेंट है एफ साइन थीटा। जब आप पुल फोर्स लगा रहे हैं, ये पुल कर रहे हैं आप किसी बॉडी को, तो एक बात ये ध्यान रखिए कि बॉडी का जो वेट है वो तो नीचे की तरफ वर्क करेगा ही करेगा, एम जी। तो जब आप किसी बॉडी को खींचते हैं तो ये जो एफ साइन थीटा है, जो वर्टिकल कंपोनेंट है फोर्स का, ये एम जी में से माइनस हो जाएगा और उसका वेट थोड़ा सा कम हो जाएगा। वेट क्या होता है, किसी भी बॉडी पर जो नीचे की तरफ फोर्स लगता है, अर्थ की तरफ को फोर्स लगता है, वो उसका वेट होता है। तो बॉडी के ऊपर वेट कितना लग रहा है यहाँ पर, एम जी minus F sine theta. F sine theta यहाँ पर सब्ट्रैक्ट हो रहा है क्योंकि दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, एम जी नीचे की तरफ, एफ साइन थीटा ऊपर की तरफ, तो बॉडी का वेट क्या हो गया, कम हो गया। लेकिन अगर आप इसी बॉडी को आप पुश कर रहे हो, धकेल रहे हो, तो इसी एफ के आप दो कंपोनेंट कर सकते हो, दो टुकड़े कर सकते हो। एक तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, अगर एंगल थीटा, यहाँ वाला थीटा और ये वाला थीटा दोनों सेम है, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी यहाँ पर कितना आएगा, एफ कॉस थीटा। और एक वर्टिकल कंपोनेंट, ये जो वर्टिकल कंपोनेंट है ये वर्टिकली डाउनवर्ड है, नीचे की तरफ है, तो नीचे की तरफ जो कंपोनेंट आया है ये आया आपका एफ साइन थीटा, और नीचे की डायरेक्शन में ही बॉडी का वेट है एम जी, तो यहाँ पर बॉडी का अपेरेंट वेट इंक्रीज हो गया है। तो अपेरेंट वेट यहाँ पर क्या होगा, A double P A R N T weight, apparent weight यानी आभासी, आभासी वेट कितना हो जाएगा, एम जी तो होगा ही होगा, प्लस एफ साइन थीटा।
रही है बस।
तो दोनों फोर्स सम हो रहे हैं, वेट बढ़ गया है, तो ज़्यादा वेट होने की वजह से यहाँ पर पुश करना मुश्किल है। यहाँ पर एम जी में से एफ साइन थीटा कम हो गया है पुलिंग के टाइम पर, तो यहाँ कम वेट होने की वजह से पुल करना आसान है। एक्चुअली वेट जितना ज़्यादा होगा, अपेरेंट वेट, आभासी वेट जितना ज़्यादा होगा, उतना ही ज़्यादा अर्थ की नॉर्मल रिएक्शन लगेगी ऊपर की तरफ, और उतना ही ज़्यादा जब हम किसी बॉडी को किसी प्लेन पर फिसलाते हैं, खींचते हैं, तो उतना ही ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। यहाँ जो फ्रिक्शन लगता है उतना ही ज़्यादा होता है जितना कि ज़्यादा अपेरेंट वेट होता है। तो यहाँ कम अपेरेंट वेट है तो कम फ्रिक्शन है, आपको भी कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा उसे एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाने में। यहाँ पर ज़्यादा वेट है अपेरेंट वेट, तो यहाँ पर ज़्यादा फ्रिक्शन फोर्स लगेगा अपोजिट डायरेक्शन में, मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शन लगेगा, तो यहाँ ज़्यादा फ्रिक्शन लगेगा और यहाँ पर आपको ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा बॉडी को आगे लेके जाने के लिए। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा, बहुत ही आसान था समझना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।